सनातन पर कड़वे बोल, इंडिया का सेल्फ गोल। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, तो चलिए आईना के इस एपिसोड में आपको कुछ और इंटरेस्टिंग बताने का प्रयास करते हैं। सनातन पर सियासी संग्राम बढ़ता ही जा रहा है। जैसे जैसे 2024 करीब आएगा, सनातन का पारा बढ़ता जाएगा। sanatan dharm ही जीवन जीने का एकमात्र आधार है, लेकिन सियासत में सनातन को सहूलियात के हिसाब से इस्तेमाल किया जा रहा है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री mk stalin के बेटे के बयान पर अभी तक बवाल मचा हुआ है। स्टालिन के बाद उनकी ही पार्टी के नेता और तमिलनाडु के शिक्षा मंत्री के बयान ने सनातन पर सुलग रही सियासत में घी डाल दिया और, और ज्यादा भड़का दिया। इतना ही नहीं, पोनमुडी तो स्टालिन के एक कदम आगे निकल गए। स्टालिन ने तो केवल सनातन धर्म के खात्मे की बात कही थी, लेकिन पोनमुडी ने तो ये तक कह दिया कि I.N.D.I.A. गठबंधन सनातन की समाप्ति के लिए बनाया गया है। सनातन की लड़ाई जुबान काटने पर आ गई है। अब मोदी सरकार के मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने सनातन धर्म का विरोध करने वालों पर सीधे-सीधे निशाना साध दिया। उन्होंने कहा कि मैं सनातन धर्म का विरोध करने वालों को बताना चाहता हूं कि अगर वो ऐसा करेंगे तो हम उनकी जीभ खींच लेंगे और आंखें निकाल लेंगे। देश के नेताओं को इस तरह के बयान, अ, करने चाहिए कि नहीं, या इस तरह के बयानों से बाज आना चाहिए कि नहीं। सनातन का अर्थ है जिसका ना कोई अंत हो, जिसका ना कोई आदि हो, यानी कि आदि और अनंत ना हो, जो शाश्वत हो और सत्य हो। हिंदू धर्म में सनातन कहा गया है क्योंकि हिंदू धर्म को सनातन इसलिए कहा गया है क्योंकि आत्मा और मोक्ष को ध्यान से जानने का ये मार्ग बताता है। sanatan dharm कोई सियासी पार्टी नहीं है जिसे चुनाव में जीता या हारा जा सके। डीएम के नेताओं का बयान इंडिया के लिए सेल्फ गोल हो सकता है। तभी तो, तभी तो कांग्रेस, तृणमूल और आम आदमी पार्टी ने ऐसे बयानों से किनारा कर लिया है। औसत दर्जे के राजनीतिक, अ, जो लोग हैं, विपक्ष को नुकसान होगा इससे, ये साफ सीधी बात है। नफरती बयानों पर देश भर में प्रतिक्रियाएं हो रही हैं। हिंदूवादी संगठन सड़कों पर उतर आए हैं। धर्म पर अधर्मी टिप्पणी बर्दाश्त के बाहर है। उदयनिधि जैसे नेताओं को समझाने की जरूरत है कि सी राजगोपालचारी जैसे नेता सी एन अन्नादुराई के साथ ना जुड़ते तो आज डीएमके का अस्तित्व तक नहीं होता। 60 के दशक के अंत में नास्तिक दृढ़वादी पार्टी और सत्ता तक पहुंचने के लिए एक ब्राह्मण और अनुभवी कांग्रेस नेता अकेले जिम्मेदार थे। 28 विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया को समझना होगा, धर्म भारतीय जनता पार्टी की मनपसंद पिच है। अब भारतीय जनता पार्टी की पिच पर अटैक करने की कोशिश करेंगे तो ऑब्वियस है हिट विकेट तो होगा ही। इस साल के अंत में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान समेत पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव होंगे और 2024 में लोकसभा चुनाव भी। सनातन के खिलाफ विवाद से ध्रुवीकरण बढ़ेगा, जिसका सीधा फायदा होगा भारतीय जनता पार्टी को। बुद्ध, जैन और सिख सनातन धर्म की शाखाएँ हैं, इसलिए दक्षिण में चंद वोट का फायदा उत्तर में इंडिया का बड़ा सारा नुकसान करवाएगा। पंजाब, बिहार, पश्चिम बंगाल, दिल्ली, ओडिशा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और केरल में क्षेत्रीय दलों का राज है। ये क्षेत्रीय दल सनातन के खिलाफ नहीं जा सकते हैं। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी में सीधी टक्कर मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और कर्नाटक में है। जहां जहां भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की सीधी टक्कर है, वहां पर सनातन का अपमान कांग्रेस का नुकसान करेगा। भारतीय जनता पार्टी के पास हिंदुत्व का झंडा है, मंदिर आंदोलन का इतिहास है और हिंदुत्व का जो फायर ब्रांड है वो चेहरा है। राष्ट्रीय हिंदूवादी भारतीय जनता पार्टी की सफलता की वजह है, लेकिन अब पार्टी ने मुसलमानों पर भी फोकस करना शुरू कर दिया है। पिछले 20 साल में भारतीय जनता पार्टी ने चुनावों में 5 से 9 प्रतिशत मुस्लिम वोट हासिल किए हैं, जो ज्यादातर जो रियाई मुस्लिम हैं, जो शिया मुस्लिम हैं, उनके द्वारा लिए गए हैं। इतना ही नहीं, सुन्नी बहुसंख्यक कांग्रेस को सपोर्ट करते रहे हैं, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी ने रणनीति बदलते हुए आ, कह सकते हैं कि पसमांदा यानी कि पिछड़े मुसलमान, पिछड़े वर्ग के जो मुसलमान हैं उनको लुभाने की कोशिश की जा रही है। 2024 लोकसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी ने पसमांदा मुसलमानों पर यानी कि पिछड़े वर्ग के मुसलमानों पर फोकस किया है। उत्तर प्रदेश सीएम योगी एकमात्र मुस्लिम मंत्री दनीश अंसारी के भी पसमाना समाज से आते हैं। पार्टी का मानना है कि अगर कुल मुसलमानों में से 6% वोट भी खाते में आएगा तो भारतीय जनता पार्टी उस मिथ को तोड़ पाएगी कि मुसलमान भारतीय जनता पार्टी का साथ नहीं देते हैं। देखिए, एक तरफा तो भारतीय जनता पार्टी लकीर बढ़ा रही है तो दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन के सहयोगी सनातन पर संकुचित शब्दबाण चला रहे हैं। वक्त रहते डैमेज कंट्रोल नहीं हुआ तो सनातन पर विवाद इंडिया गठबंधन को ले डूबेगा। चलिए आईना के इस एपिसोड में इतना ही। अभी के लिए आप हमें इजाजत दीजिए। मैं हूं आपके साथ स्वाति ठाकुर और आप देख रहे थे इंडिया समाचार 27।